अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको यूट्यूब चैनल English Literature पे वेलकम कहती हूँ। आज जो टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं इस वीडियो के अंदर, उस टॉपिक का नाम है The Future of Mankind. ये एक एसे जिसको रसल ने लिखा है और ये एसे जो है रसल के वर्क Unpopular Essays के अंदर कंसिस्ट करता है। रसल ने जो अपना वर्क है ना Unpopular Essays, वो नाइनटीन फिफ्टीज़ के ड्यूरेशन में पब्लिश करवाया था। तो नाइनटीन फिफ्टी को तो वो पब्लिश हो गया, तो उसके बैकग्राउंड में क्या हुआ, उसकी पब्लिकेशन से पहले क्या हुआ, वो इम्पैक्ट जो है वो हम लोगों को इसके वर्क्स में नज़र आता है। जैसे कि future of mankind, इसमें इसने क्या बात की गई है, जो इसके एज के टाइम पीरियड में हो रहा था, जो हो चुका था, उसको देखते हुए इसने बताया कि जो मैनकाइंड है उसका फ्यूचर कैसा हो सकता है। फॉर एग्जांपल नाइनटीन फिफ्टी से पहले क्या हुआ था, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हुई थी जो कि एटी ट्वेंटी एट जुलाई नाइनटीन फोर्टीन में स्टार्ट हुई थी और इलेवन नवंबर नाइनटीन एटीन में एंड हुई थी। इसके बाद हमारे पास वर्ल्ड वॉर सेकेंड हुई थी जो फर्स्ट सितंबर नाइनटीन थर्टी नाइन में स्टार्ट हुई थी और सेकेंड सितंबर नाइनटीन फोर्टी फाइव में ख़त्म हुई थी। फिर हमारे पास कोल्ड वॉर स्टार्ट हो गई थी और कोल्ड वॉर ये किसके दरमियान में हो रही थी, ये रशिया और अमेरिका के दरमियान में हुई थी। ये कोल्ड वॉर नाइनटीन फोर्टी सेवन में स्टार्ट हुई थी और ये कंटिन्यू रही थी टिल नाइनटीन नाइन्टी वन। नाइनटीन नाइन्टी वन को ये कोल्ड वॉर एंड हुई थी और ये कोल्ड वॉर यूएसए और यूएसएसआर के दरमियान में हुई थी। तो जी वर्ल्ड वॉर्स ख़त्म हुई तो फिर कोल्ड वॉर स्टार्ट। तो कहता है अगर यही सूरत हाल रही ना तो क्या होगा, तो इंसान के जो फ्यूचर है ना, future of mankind है, उसकी तीन पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं। एक क्या है, complete extinction of human life on earth, यानी कि पूरे के पूरे ह्यूमन लाइफ है ना वो ख़त्म ही हो जाएगी, ज़मीन के ऊपर ज़ीरो ह्यूमन बाकी रहेगा, कोई रहेगा ही नहीं, सबकी डेथ हो जाएगी वॉर की बेस पे। फिर कहते हैं दूसरी reason, human life will be reduced into barbarism, कि सबके सब बारबरिक बन जाएंगे, बारबरिज्म कहलाएंगे, मीन्स टू से अनसिविलाइज्ड पीपल कहलाएंगे जो बच जाएंगे। फिर उसके बाद उसने नेक्स्ट पॉसिबिलिटी बताई, there will be world government that will control all nations and countries, कि यहाँ पे एक वर्ल्ड गवर्नमेंट हो सकती है जो कि कंट्रोल करेगी सबके सब नेशंस को, सबके सब कंट्रीज़ को। और वो वर्ल्ड गवर्नमेंट क्या है, सिर्फ और सिर्फ एक, एक गवर्नमेंट जो पूरे वर्ल्ड को कंट्रोल करेगी। ये पॉसिबिलिटीज़ दी रसल ने अपने ऐसे future of mankind के अंदर, जिसके स्टार्ट में ही हमें नज़र आ गया कि रसल जो है यहाँ पे as a anti war writer काम कर रहा है। जबकि रियलिटी क्या है, रियलिटी ये है कि अमेरिका में जब भी कोई बच्चा पैदा होता है ना ज्यू का, तो वो उनको प्रॉपर ना ट्रेनिंग देते होते हैं वॉर की, ठीक है, असलाह क्या क्या होता है, ठीक है, गन कैसे चलानी है, सब कुछ ट्रेन किया जाता है। जबकि इन्हीं लेसन्स के थ्रू हम लोगों के माइंड के अंदर पीस का कॉन्सेप्ट डल जाता है।
That we should admirer of peace, but no doubt we are admirer of peace, हम पीस को एडमायर करते हैं, ठीक है। और ये लेसन जो है आपको पता है हमारा डिज़ाइन कौन करता है, हमारा लेसन जो है ना प्रॉपर ये अमेरिका की तरफ से डिज़ाइन किया जाता है, जो हमारे सिलेबस में हमें पढ़ाना होता है वो सब कुछ। खैर, तो यहाँ पे तो रसल ने शो कर दिया अपने एंटी वॉर एटीट्यूड, जबकि यहाँ पे आयरनी क्या है कि उनके अपनी सोसाइटी में बच्चों को ट्रेन किया जाता है वॉर के लिए और हमारी मेंटेलिटी को एंटी वॉर मेंटेलिटी बनाया जाता है। और इससे क्या होगा, इससे जब वर्ल्ड वॉर थर्ड होगी ना, ठीक है, और उस वर्ल्ड वॉर थर्ड में क्या होगा कि हम लोग जो होंगे वो स्लेव हो चुके होंगे सिर्फ और सिर्फ पीस के नेम के, और तब हम अपना डिफेंस नहीं कर पाएंगे इसी कॉन्सेप्ट के साथ। तो इसीलिए हमें हमेशा मेंटली प्रिपेयर रहना चाहिए कि हम लोगों ने वॉर नहीं करनी, अटैक नहीं करना, लेकिन जब अटैक होगा तो हम लोगों ने डिफेंस ज़रूर करना है। और डिफेंस के लिए भी हम लोगों को पहले प्रैक्टिस करना पड़ती है, क्योंकि विदाउट प्रैक्टिस हम लोग डिफेंस नहीं कर सकते, तो इसीलिए डिफेंस के लिए भी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। बहरहाल यहाँ पे राइटर जो है वो एंटी वॉर एटीट्यूड शो कर रहा है, जिसमें वॉर का आउटकम बताया गया कि वॉर के बाद क्या क्या हो सकता है। तो हम फर्स्ट की बात करते हैं the complete extinction of all human beings, कि सब के सब ह्यूमन बींग्स जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, कोई भी लाइफ नहीं रहेगी, सब के सब जहालत में पहुंच जाएंगे। अब क्या होता है, राइटर बात करता है पहले सेकेंड वर्ल्ड वॉर की, कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई तो उसने क्या किया, उसने हर जगह एक डिस्ट्रक्शन वाला, क्योस वाला एनवायरनमेंट क्रिएट कर दिया। और क्या हुआ, एटॉमिक वेपन्स बनाए गए, ऐसे वेपन्स जो पहले कभी भी नहीं थे, और ये वेपन इतने स्ट्रॉन्ग थे कि इनसे क्या हुई, वॉर। जब वॉर हुई तो क्या हुई, डेथ और ब्लड शेड, ठीक है। तो कहते हैं सेकेंड वर्ल्ड वॉर के अंदर हमारे पास एटॉमिक वेपन यूज़ किए गए जिससे कोई भी लाइफ नहीं बच सकती, एंड ऑफ ह्यूमन बींग्स। लेकिन रसल कहता है कि अगर कुछ ह्यूमन बींग्स बच बच भी जाए ना तो वो क्या करेंगे, वो अनदर वॉर करेंगे, एक और जंग करेंगे। और ये अनदर वॉर क्यों, दूसरी जंग क्यों, जंगें होती क्यों हैं, इक्तदार के लिए, पावर के लिए। लोग पावर के लिए जंगें करते हैं, ठीक है, दूसरों की ज़मीनों को अपने ज़मीन बनाने के लिए लोग जंग करते हैं, अपनी सुपरमेसी शो करने के लिए लोग जंग करते हैं। तो ये जो जंग है ना, सुपरमेसी के लिए, विक्ट्री के लिए की जाती हैं। तो कहता है अगर इंसान बच जाए ना, क्योंकि अगर एटॉमिक वॉर हो गई, एटॉमिक वेपन्स चला दिए गए, अटैक हो गया, उसके बाद अगर इंसान कुछ बच भी जाते हैं फिर वो दोबारा वॉर करेंगे, क्यों, अगेन अपनी सुपरमेसी को शो करने के लिए, अपनी पावर को शो करने के लिए, दूसरों को एक्सप्लॉइट करने के लिए, वीकर को सप्रेस करने के लिए। अगर हम प्रेजेंट टाइम पे देखें सिचुएशन को, कंपेयर किया जा जाए अगर इस ऐसे को, इस वर्ड्स को, ठीक है, अनदर वॉर को कंपेयर करें हम लोग प्रेजेंट टाइम पे, तो अभी रिसेंट एक वॉर हुई थी, आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान में। तो पहले अटैक किसने किया? पहले आर्मीनिया ने अटैक किया, फिर रिस्पॉन्स पे किसने जवाब दिया, फिर फिर डिफेंस किया गया, फिर आज़रबाईजान ने रिस्पॉन्स पे जवाब दिया, ठीक है। तो हुआ क्या, आउटकम क्या था कि आर्मीनिया ने अटैक किस लिए किया था? आर्मीनिया ने अटैक किया था पावर के लिए, सुपरमेसी के लिए, ठीक है, डोमिनेंस के लिए, ताकि वो उनकी ज़मीनों को हड़प कर ले। फिर मैंने जैसा कि बताया डिफेंस की बात, डिफेंस पे जाकर आज़रबाईजान ने अटैक किया था और उस बेस पे क्या हुआ, आर्मीनिया हार गया। तो यही वो मेन मेन पॉइंट है कि वॉर में पहल तो नहीं की लेकिन रिस्पॉन्स दिया, जो मैंने आपको स्टार्ट पे बताया था। बट यहाँ पे रसल क्या कह रहा है, कहता है इंसान जो है अगर वो बस भी जाता है तो वो पावर के लिए, सुपरमेसी के लिए वॉर करता है, दूसरी वॉर करेगा। और ये वॉर उसने किस टाइम की बात की है, ट्वेंटी सेंचुरी की बात की है कि अगर हम लोग ऐसे ही रहे तो ट्वेंटी सेंचुरी में यही होने वाला है। लेकिन अब तो प्रेजेंट टाइम पे हम लोग ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आ चुके हुए हैं और हमने इस टाइम में देखा कि लुबनान में भी एक्सप्लोजन हुआ था, कश्मीर को ऑक्यूपाइड किया गया हुआ है और स्टिल बहस बहस चल रही है आज़ाद कश्मीर के फिर या फिर ऑक्यूपाइड कश्मीर, ये डिबेट चल रही है। और वहाँ पे जुल्म किन पे किया जा रहा है, जो वहाँ पे लोग रह रहे हैं उनके ऊपर, ठीक है। आउटकम क्या हो रही है, जो ह्यूमन लाइफ थी उनको डिस्ट्रॉय किया जा रहा है और ऑन द अदर हैंड बात की जा रही है पीस की, ठीक है। लेकिन उनको क्या किया जा रहा है, उनको डिस्ट्रक्ट किया जा रहा है, डिस्ट्रॉय किया जा रहा है। कितने वहाँ पे माएँ मर रही हैं, कितने वहाँ पे बच्चे मर रहे हैं, कितने औरतों के रेप हो रहे हैं, कितने मर्दों को मारा जा रहा है वहाँ पर। तो ये सब क्यों किया जा रहा है? ताकि उसको एक इंडिया का पार्ट डिक्लेयर कर दिया जाए, ताकि वहाँ पे जो लोग रह रहे हैं उनकी एक्सटिंक्शन कर दी जाए, उनको ख़त्म कर दिया जाए, बिल्कुल रिमूव कर दिया जाए। तो ये एक लॉन्ग डिबेट है जो चलती आ रही है। तो इसीलिए इस टाइम पे उन लोगों की लाइफ बचाने के लिए किसकी ज़रूरत है, डिफेंस की ज़रूरत है, ठीक है। ऐसे ही इसराइल पैलेस्टाइन पे अटैक करता आ रहा है, फ़लस्तीन पे कितने अटैक हो रहे हैं, वहाँ पे कितने लोगों की लाइफ को थ्रेट पहुँचा, बर्मा में कितने लोगों को कत्ल कर दिया गया, शहीद कर दिया गया। सब कुछ क्या है, सब कुछ पावर के लिए किया जा रहा है, सुपरमेसी के लिए किया जा रहा है। तो इन रिस्पॉन्स क्या है, डिफेंस, कि डिफेंस के लिए फिर अटैक करना पड़ता है। इसलिए वॉर में तो पहल नहीं की गई, वॉर में सबसे आगे नहीं किए हुए, लेकिन फिर वॉर स्टार्ट क्यों होती है, जब फर्स्ट पर्सन अटैक करता है, फिर सेकंड पर्सन डिफेंस के लिए जाता है वहाँ पर, ये बात आती है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, बताया जा रहा है कि अटोमिक वेपन्स बना दिए गए, उनसे अटैक किया जा रहा है ह्यूमन बींग्स के ऊपर, ह्यूमन बींग्स की लाइफ एंड हो रही है और एंड होने के बाद कुछ बच गए हैं, तो बचने के बाद जो वो लोग हैं, सर्कल बचा है, वो भी क्या कर रहा है, अनदर वॉर कर रहा है। क्यों? अगेन सुपरमेसी के लिए, सुपर पावर के लिए, विक्ट्री के लिए, अपना नाम बनाने के लिए। और फिर रसल कहता है कि अगर कोई भी आदमी बच गया वॉर से, ठीक है, अलाइव बचा, तो वो अपने आप को एम्पायर कंसीडर कंसीडर करेगा पूरे वर्ल्ड का। लेकिन उसकी जो रेन का टाइम पीरियड होगा ना, वो क्या होगा, वो बहुत शॉर्ट सा होगा, इतना लॉन्ग नहीं होगा।
जिसको रसल कहता है with his death the uneasy episode of life will end and the peaceful rocks will revolve unchanged until the sun explodes. Quotations जो है मैं लेक्चर के बिल्कुल एंड पे आपको शो कर दूंगी, आप वहाँ से ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट्स भी ले सकते हैं उनका आप। अच्छा, फर्दर स्टार्ट करते हैं। ये तो हो गया हमारा first point, the complete extinction of all human beings, कि अगर हम लोग वर्ल्ड वॉर की कंडीशंस के ऊपर, कोल्ड वॉर की कंडीशन के ऊपर क्या कंट्रोल ना कर लें तो उसके बाद आउटकम क्या होगा। वो फर्स्ट आउटकम था कि सब के सब ह्यूमन बींग्स ख़त्म हो जाएंगे, उसको हमने डिस्कस कर लिया। जिसमें हमने बात की कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर होगी, एटॉमिक वेपन्स होंगे और उन, उन एटॉमिक वेपन्स से जो है लोगों के ऊपर अटैक किया जाएगा और लोग ख़त्म हो जाएंगे। फिर उसके बाद अगर वो वॉर ख़त्म होती है, कुछ लोग बच जाते हैं तो दूसरी वॉर होगी और वो वॉर भी क्या होगी, अगेन सुपरमेसी के लिए, पावर के लिए होगी, फिर लोग ख़त्म हो जाएंगे। कोई बच भी गया तो उसका भी रेन का टाइम पीरियड जो है वो लॉन्ग लास्टिंग नहीं होगा। नेक्स्ट पॉइंट, उसने कहा कि अगर सेकेंड वर्ल्ड वॉर होती है और फिर भी ये जो है ना जितने भी लोग थे उनको मार नहीं पाती, तो फिर क्या होगा, reversal of civilization to its primitive conditions होगा। मीन्स उसे कि जहालत के दौर में लोग वापस चले जाएंगे, एज ऑफ बारबरिज्म स्टार्ट हो जाएगी, अनसिविलाइज्ड टाइम में लोग वापस चले जाएंगे। क्यों? क्योंकि जब वॉर हुई, वॉर ने ये किया, डिस्ट्रॉय कर दिया किस चीज़ को, नंबर वन जितनी भी इंडस्ट्रियल एरियाज थे उन सबको डिस्ट्रॉय कर दिया। नंबर टू जितने भी मेजर सिटीज़ थे उन सबको डिस्ट्रॉय कर दिया। नंबर थ्री जो बैक्टीरियोलॉजिकल वॉरफेयर होगी वो डिस्ट्रॉय कर देगी क्रॉप्स को, सारी फसलें तबाह हो जाएगी। और क्या हो जाएगा, हर जगह फेमिन फैल जाएगा, कहत फैल जाएगा, खाना जो है वो मयस्सर नहीं होगा, लोगों को प्रॉपर में फूड नहीं मिल पाएगा, तो लोग क्या होंगे, एज ऑफ बारबरिज्म में वापस चले जाएंगे। फिर असल ये कहता है कि उस टाइम पीरियड पे कुछ लाइब्रेरीज और कुछ लेबोरेटरीज बची होंगी, कुछ साइंटिस्ट भी बचे होंगे, लेकिन लोग जो हैं वो साइंटिस्ट को मार देंगे इस होप में कि उनके पास गोल्डन एज आ जाएगी, means to say hope of civilization once again. और साइंटिस्ट को क्यों मारेंगे? क्योंकि साइंटिस्ट है जो कि एटॉमिक पावर्स, एटॉमिक वेपन्स बना रहा है। तो जब साइंटिस्ट खत्म हो जाएंगे तो एटॉमिक वेपन्स कौन क्रिएट करेगा? तो इसी होप पे ना जो लोग होंगे वो गोल्डन एज की होप में, यानी कि एज ऑफ सिविलाइजेशन की होप में मार देंगे साइंटिस्ट को। फिर इसके बाद रसल जो है उसने थर्ड आइडिया जो दिया था उसकी बात करता है। वो कहता है कि फ्यूचर में एक पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है कि हम लोग ना इस्टेब्लिशमेंट कर लें एक यूनिवर्सल गवर्नमेंट की, एक वर्ल्ड गवर्नमेंट की, एक ऐसी गवर्नमेंट बना दे जो कि पूरे वर्ल्ड के ऊपर हुकूमत करे और पूरे वर्ल्ड के अंदर क्या लेके आए, पीस लेके आए, प्रोस्पेरिटी लेके आए, प्रोग्रेस लेके आए। तो कहते हैं इसलिए क्या सिर्फ और सिर्फ एक हुकूमत बनानी चाहिए, एक हुकूमत बना दे और वो पूरी दुनिया पे हुकूमत करे। ठीक है, अब उसने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि उस टाइम पीरियड पे कोल्ड वॉर हो रही थी जो कि 1991 तक चलती रही थी, और उसने और कोल्ड वॉर किनके दरमियान में थी? एक तो अमेरिका के दरमियान में, एक यूएसएस के आर के दरमियान में, ठीक है, रशिया वर्सेस अमेरिका।
अब उस टाइम पे अमेरिका भी सुपर पावर था और रशिया भी, दोनों की जो है ना लाइक दोनों कंट्री अपर पीक पे जा रही थी, ठीक है। दोनों के बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज थे, दोनों का अपना एक नाम था। तो उसने कहा हम लोग जो यूनिवर्सल गवर्नमेंट है ना वो कब बना सकते हैं, या तो विक्ट्री हो जाए अमेरिका की तो तब अमेरिका जो है ना वो बन जाएगा वर्ल्ड गवर्नमेंट, या फिर विक्ट्री हो जाए यूएसएसआर की तो तब क्या आ जाएगा, तब वो यूएसएसआर जो है वो बन जाएगा वर्ल्ड गवर्नमेंट, या फिर म्यूचुअल एग्रीमेंट हो जाए तो इससे क्या आ जाएगा, पीस आ जाएगा, सुकून आ जाएगा हर जगह पे। तो कहता है ये जो हमारी कोल्ड वॉर चल रही है इससे हर जगह डिस्ट्रक्शन डिके फैल रहा है, तो इनमें से कोई भी एक एक्ट हो जाएगा ना, या तो अमेरिका जीत गया या यूएसएसआर जीत गया, इन्होंने म्यूचुअल एग्रीमेंट कर लिया, तो इससे हमारे पास पीस आ जाएगा, सुकून आ जाएगा हर जगह पे। और कहते हैं इन समय जो सबसे बेस्ट आइडिया है वो ये है कि इनका म्यूचुअल एग्रीमेंट करवा लिया जाए, क्योंकि जब म्यूचुअल एग्रीमेंट हो जाएगा तो ना ही अमेरिका और रशिया की वॉर होगी और ना ही डिस्ट्रक्शन डिके होगा, ठीक है। और फिर एक क्या कर लेंगे हम लोग, एक हम लोग अच्छी सी एस्टेब्लिशमेंट कर लेंगे एक यूनिवर्सल गवर्नमेंट की, एक वर्ल्ड गवर्नमेंट की। फिर वो अपने फेवर की बात करता है, कहता है मैं फेवर करता हूँ कि अमेरिका को वर्ल्ड गवर्नमेंट बना दिया जाए। अगेन एक बायस्ड व्यू आ गया ना, लेकिन वो अपने फैक्ट्स के साथ इसको प्रूव भी करेगा। अब इसके अकॉर्डिंग, रसल के अकॉर्डिंग जो है America is best for world government. क्यों? कहता अगर अमेरिका को वर्ल्ड गवर्नमेंट बना दिया जाए तो जो दुनिया है वो मोर सिविलाइज सिविलाइज हो जाएगी, हर जगह फ्रीडम ऑफ थॉट होगी, ऑफ डिस्कशन होगी, ऑफ इंक्वायरी होगी, ऑफ स्पीच होगी, ठीक है। किसके अबाउट स्पीच? गवर्नमेंट के अबाउट, कि आज़ादी होगी, जो मर्ज़ी आप इजहार करें गवर्नमेंट के अबाउट, जो मर्ज़ी बोलें आप गवर्नमेंट को, कोई भी नहीं कहा जाएगा आपको, कुछ भी नहीं कहा जाएगा, और ह्यूमन फीलिंग्स जो है उनको प्रिवेल्ड किया जाएगा। और कहता अगर दूसरी तरफ अगर हम यूएसएसआर को वर्ल्ड गवर्नमेंट बना देते हैं ना तो उससे क्या होगा, इंटेलेक्ट का कोई भी स्कोप नहीं होगा, ठीक है। एजुकेशन को प्रोपेगेंडा के तौर पे यूज़ किया जाएगा, जो गवर्नमेंट चाहेगी बस वही पढ़ाना है, और गवर्नमेंट जो उसको प्रोपेगेंडा के टूल के तौर पे यूज़ करेगी। रिस्ट्रिक्टिव डिस्कशंस होंगी, यानी कि हम लोग गवर्नमेंट के अबाउट कोई बात नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और जितना भी कुछ होगा, जो कुछ भी होगा, वो सब कुछ स्टेट के अंडर होगा, जो स्टेट कहेगी वही कुछ करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि रशिया एक कम्युनिस्ट कंट्री है और कम्युनिज्म के अंदर जो स्टेट कह दे आपने वही करना है, जो स्टेट ने आपको कह दिया वो पत्थर पे लकीर है, आप अपना कोई भी इंटेलेक्ट प्रोड्यूस नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल आपके माइंड के अंदर अगर एक चेयर का आइडिया है और आपने वो चेयर बनानी है, जब तक आपको रशिया यानी कि कम्युनिज्म पार्टी अलाउ ना कर दे, कम्युनिस्ट अलाउ ना कर दे, तब तक आप वो चेयर बना भी नहीं सकते, ठीक है। तो इसलिए कहा इसने कि अगर हम लोग वर्ल्ड गवर्नमेंट बनाते हैं ना यूएसएसआर को, तो उससे आउटकम क्या होगी, आउटकम बैड होगी, पूरी वर्ल्ड के जो है ना जितने भी लोग हैं सबके सबका इंटेलेक्ट ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, और वो प्रोग्रेस नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए कहता है कि हमें चाहिए हम अमेरिका को जो है ना वो वर्ल्ड गवर्नमेंट बना दें।
क्योंकि अमेरिका जो है वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री है जहाँ पे हर किस्म की सिविलाइजेशन अवेलेबल है, फ्रीडम ऑफ थॉट अवेलेबल है, फ्रीडम ऑफ डिस्कशन अवेलेबल है, यानी कि हर किस्म की फ्रीडम है। तो इसीलिए कहता है कि अमेरिका को जो है ना आप वर्ल्ड गवर्नमेंट बना दो, और जब अमेरिका वर्ल्ड गवर्नमेंट बन जाएगी तो हर जगह प्रोग्रेस आ जाएगी। तो कहता है इसके लिए क्या करो आप कि आपको चाहिए कि सारी जितने भी है ना लोग कंट्री है उन सबको यूनाइटेड कर दो और सबसे कहो कि अमेरिका को वर्ल्ड गवर्नमेंट बना दे। फिर सेम मिलिट्री होगी, ठीक है, और सिंगल सिंगल वर्ल्ड गवर्नमेंट होगी। और रशिया अगर रेजिस्ट करे, बात ना ना माने, तो आप क्या करो, उसके साथ अगेन फाइट करो, ठीक है। फिर से फाइट का कॉन्सेप्ट ले आया ना, लेकिन वो फाइट करने का नहीं कह रहा, वो एक्चुअली कह रहा है थ्रेट करो उनको कि अगर तुम नहीं हमारी बात मानते, तुम हम लोगों को वर्ल्ड गवर्नमेंट के तौर पे एक्सेप्ट नहीं करते, तो we will declare a war on you, ठीक है, हम तुम्हारे ऊपर एक जंग डिक्लेयर कर देंगे, हम तुम्हारे साथ एक फाइट करेंगे। लेकिन फिर साथ ही वो अपने इस वर्ल्ड गवर्नमेंट के आइडिया को ना एक यूटोपियन आइडिया भी कहता है, ठीक है। यूटोपियन मीन्स, यूटोपिया कहते हैं प्लेजेंट वर्ल्ड जो कि आपके माइंड में एग्जिस्ट करता है, रियलिटी में नहीं होता। तो ये कहता है ये जो है ना आइडिया, एक यूटोपियन आइडिया, क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता कि अमेरिका जो है वो वर्ल्ड गवर्नमेंट बन जाए और हर जगह पीस, प्रोस्पेरिटी, प्रोग्रेस आ जाए, फ्रीडम हो हर जगह हर चीज़ की। बहरहाल इसके बाद रसल बात करता है कि अगर हम रशिया को ले आते हैं तो रशिया का सिस्टम जो होगा वो ओलिगार्की बेस्ड होता होगा। ओलिगार्की सिस्टम क्या होता है? ओलिगार्की सिस्टम कहते हैं ऐसा सिस्टम जिसमें सिर्फ सिर्फ आपको स्टेट की बात माननी पड़े, ठीक है। फिर इसके बाद वो बात करता है कि हम लोग को तीन डेंजर है जिसको अवॉइड करना चाहिए। Number one, must not allowed extinction of human race, यानी कि ह्यूमन रेस की एंडिंग ना हो, हम ह्यूमन रेस को ख़त्म ना करें, ठीक है। Number two, no back to barbarism, ठीक है। Number three, not must Russia established a state, America must be world government, ठीक है। कि मीन्स टू से सिर्फ रशिया इस्टेब्लिश ना करे, रशिया वर्ल्ड गवर्नमेंट ना बने, America must be world government, America को एक वर्ल्ड गवर्नमेंट होना चाहिए। मिलिट्री सेम होगी और जो अपोजिस करेगा, जो इनकार करेगा इस चीज़ का, मस्ट बी किल्ड, उसको मार दिया जाए। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि वो कहता है ये एक यूटोपियन आइडिया है, ये यूटोपियन आइडिया होने के बेस पे ये रियल में एग्जिस्ट कर नहीं सकता, ठीक है। But the idea of the world government is not possible in ideal state, ठीक है, यूटोपियन स्टेट। ये क्या है, ये रियल स्टेट में तो पॉसिबल नहीं, but it is possible in the ideal state, only utopian state. ये सिर्फ सिर्फ माइंड के स्टेट में पॉसिबल है कि ऐसी स्टेट जिसके अंदर आप लोगों को एक प्लेजेंट वर्ल्ड तो मिलता है, लेकिन वो स्टेट होता है थॉट का, माइंड का, इमेजिनेशन का। कहते हैं रियलिटी में ऐसी स्टेट जो है पॉसिबल ही नहीं है कि आप अमेरिका को वर्ल्ड गवर्नमेंट बना दो। फिर इसके बाद वो एक और कॉन्सेप्ट दे रहा है जो कि अगेन एंटी वॉर कॉन्सेप्ट है, उसमें बात करता है, कहता है कि हम लोग अगर वॉर को अबॉलिश कर दें ना तो ऑटोमेटिकली हमारी जो पॉवर्टी है, जो गुर्बत है, वो भी ख़त्म हो जाएगी।
ना सिर्फ इससे पॉवर्टी कम होगी, बल्कि कहता है कि अगर हम लोग वॉर को ख़त्म कर देंगे ना तो हैप्पीनेस भी जगह फैलने लग पड़ेंगी, हम लोग हैप्पीनेस को इंक्रीज़ कर देंगे, बढ़ा देंगे। इसी तरह जब इसने आगे बात की थी, यानी कि पहले बात की थी अमेरिका को वर्ल्ड गवर्नमेंट बनाने की, तो तब भी इसने कहा था जब फ्रीडम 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 की बात की थी ना, तो अब आके ये ऐसे में बात कर रहा है कि हम लोग जब अपनी फ्रीडम इतनी प्रोवाइड कर देंगे तो वो भी ठीक नहीं है। तो कहता है हमारे वहाँ पे लीगल चेक एंड बैलेंस होना चाहिए, ठीक है। अगर हम लोग वहाँ पे लीडर ना बनाएं जो चेक एंड बैलेंस ना रखे तो क्या होगा, चांस ऑफ करप्शन हो सकता है। करप्शन होगी तो फिर क्या होगा, ऑटोमेटिकली डिस्ट्रॉय हो जाएगा सब कुछ। और क्या होगा जब अमेरिका एक वर्ल्ड गवर्नमेंट बन गया, ठीक है, उससे क्या होगा, एक वॉर एंड होगी, पॉवर्टी ख़त्म होगी, ठीक है। फिर क्या होगा, जब वॉर एंड होगी तो हैप्पीनेस आएगी, और जब हैप्पीनेस आएगी तो क्या होगा, और एक और चीज़ check and balance, check and balance होगा तभी ये सब कुछ पॉसिबल हो सकता है कि वॉर का एंडिंग, पॉवर्टी की एंडिंग और हैप्पीनेस की सेपरेशन, ये चेक एंड बैलेंस से हो सकता है। और इन सब एडवांटेजेस में क्या होगा कि ये सब एडवांटेजेस होंगे ना तो इससे ये होगा कि जो वर्ल्ड गवर्नमेंट है ना उसके बनने से जितनी भी नेशंस थी उन नेशंस के जो डिफेंस आर्मामेंट्स जितने भी थे ना ऑर्नामेंट्स, ये लगा लो कि पिस्तौल हो गई, गन हो गई, पिस्टल हो गई, इन सब कुछ खरीदने में जितने पैसे लगते थे वो नहीं लगेंगे। जब वो पैसे नहीं लगेंगे तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, पॉवर्टी भी ख़त्म होगी, पॉवर्टी भी ख़त्म होगी और वॉर भी ख़त्म होगी। किस तरह से? अब आप सेपरेट स्टेट हो, पाकिस्तान अलग, इंडिया अलग, चाइना अलग, हर कंट्री अलग है, अमेरिका अलग है, ठीक है, कोई भी वर्ल्ड गवर्नमेंट नहीं है। तो हर कंट्री क्या है, हर कंट्री वॉर के लिए, डिफेंस के लिए क्या खरीदती है, हथियार खरीदती है, जंगी हथियार, ठीक है। अब वो जब जंगी हथियार खरीदती है तो क्या होता है, उससे वॉर होती है और पॉवर्टी होती है, क्योंकि पैसा लग गया। तो कहते हैं जब हम अकेली एक वर्ल्ड गवर्नमेंट बना लेंगे ना तो क्या होगा, हमारी वॉर भी ख़त्म हो जाएगी, हमारी गुर्बत भी ख़त्म हो जाएगी और अल्टीमेटली हैप्पीनेस फैलने लग पड़ेगी। तो ये तो रसल का आइडिया था वर्ल्ड गवर्नमेंट बनाने का, जो ये इम्प्लीमेंट करना चाहता था अमेरिका के ऊपर। लेकिन अगर हम देखें इसके बाद क्रिटिसिज्म करते हुए कि नाइन इलेवन का अटैक हुआ, नाइन इलेवन के अटैक के बाद क्या हुआ कि जो मुस्लिम थे उनके ऊपर टेररिस्ट का लेबल लगा दिया गया, जो दाढ़ी वाले हैं इट मीन्स क्या है कि वो टेररिस्ट है, हालांकि ज्यू की भी तो दाढ़ी होती है, तो मुस्लिम ही क्यों, एक प्रोपेगेंडा क्रिएट कर दिया गया। इवन कि मेरी बाजी के हस्बैंड है, जहाँ पे मैं पारा पढ़ने जाती थी, उनकी दाढ़ी है एंड वो बहुत ही पीसफुल मैन है, ठीक है, he always talks about peace, वो हमेशा टॉक्स अबाउट, मतलब हमेशा बात करते हैं पीस की, ठीक है। तो दाढ़ी वाले दहशतगर्द क्यों, ये क्या था, एक प्रोपेगेंडा था, लेबल कर दिया गया मुस्लिम्स के साथ। इसके बाद अगर हम लोग बात करें सब कॉन्टिनेंट की, जब मुस्लिम और हिंदू इकट्ठे रहते थे तो वहाँ पे कौन आए, अमेरिका ही तो आया वहाँ पे, तो मतलब अंग्रेज़ ही तो आए। जब अंग्रेज़ आए उन्होंने क्या किया, एक्सप्लॉयटेशन करना शुरू कर दी, किन की, ह्यूमन बींग्स की। ऑन द अदर हैंड हमने देखा हार्ट ऑफ डार्कनेस के अंदर जब कर्ट्स था, कर्ट्स गया ब्लैक्स के पास कोंगो रिवर में, जब कोंगो जंगल में जब वो गया था वहाँ पे इसने क्या किया, ब्लैक्स को एक्सप्लॉइट किया और उनकी आइवरी स्नैच करके कहाँ भेजना शुरू कर दी, अपनी कंट्री में। सेम हमने देखा इस तरह का थिंग्स फॉल अपार्ट के अंदर कि वाइट मैन आए in the name of civilization, ठीक है, लेकिन उन्होंने क्या किया अगेन लाइक सिविलाइजेशन के बगैर उन्होंने क्या किया, उनको जितना भी उनके पास सिविलाइजेशन थी, उनका कल्चर था, सब कुछ स्नैच कर लिया, ठीक है। और हमें हमें जो एडवर्ड सईद है ओरिएंटलिज्म, उसमें उसने क्या एक्सपोज किया, उसने ये कुछ तो एक्सपोज किया ना कि एक्चुअली में वाइट मैन कहते कुछ है और रियलिटी में होता कुछ है। तो ये जो मैंने एंड पे दिया ना आपको थोड़ा सा, ये क्रिटिसिज्म था, लेकिन anyhow on the whole essay जो हमारे पास रसल है वो एक एंटी वॉर राइटर हमारे सामने डिस्प्ले हो रहा है, एक पीसफुल राइटर डिस्प्ले हो रहा है जो कि हर जगह पीस चाहता है। वो चाहता है कि हमारे यहाँ पे जंगें ना हो, जंगें ख़त्म हो जाएं, और वो चाहता है कि जब वॉर एंड हो जाएगी तो हर जगह पीस आ जाएगा। चाहता है कि वर्ल्ड गवर्नमेंट बना दिया जाए, और वर्ल्ड गवर्नमेंट जो वो अमेरिका हो, जब अमेरिका वर्ल्ड गवर्नमेंट हो तो अमेरिका जो है हर एक को फ्रीडम ऑफ स्पीच देता है, फ्रीडम ऑफ थॉट देता है, हर फील्ड में फ्रीडम प्रोवाइड करता है, क्योंकि अमेरिका जो एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। और उसके बाद अगर अमेरिका वर्ल्ड गवर्नमेंट बन जाएगी तो सिर्फ और सिर्फ एक ही गवर्नमेंट होगी ना जो पूरे पूरे वर्ल्ड को कंट्रोल कर रही हो, कर रही होगी। तो फिर जितने भी मुल्क के लोग हैं, बाकी के बाकी जितने भी हैं, वो क्या करेंगे, वो जंगी हथियार खरीदने के लिए पैसा नहीं लगाएंगे। जब पैसा नहीं लगाएंगे तो उससे क्या होगा, पॉवर्टी नहीं आएगी, पॉवर्टी नहीं होगी ऑटोमेटिकली वॉर नहीं होगी, और वॉर नहीं होगी तो ऑटोमेटिकली पॉवर्टी नहीं होगी। तो क्या होगा, जब वॉर नहीं हुई तो पॉवर्टी नहीं हुई, पॉवर्टी नहीं हुई तो ऑटोमेटिकली हैप्पीनेस फैल जाएगी। तो ये कहता है थ्रू आउट द एसे रसल, जिसमें से जब वर्ल्ड गवर्नमेंट की बात की तो इसने तब साथ ही साथ बात की थी चेक एंड बैलेंस की भी, कि हर चीज़ में फ्रीडम तो नहीं लेकिन चेक एंड बैलेंस भी ज़रूरी है। अगर चेक एंड बैलेंस ना रखा जाए तो क्या होगी, हर जगह करप्शन होगी। और साथ ही इसने इस स्टेट को, इस आइडिया को यूटोपियन आइडिया भी कह दिया, क्योंकि कहता है ये आइडिया जो है ये सिर्फ और सिर्फ ब्रेन को तो प्लेजेंट प्लेजर प्रोवाइड कर रहा है, रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं कर सकता। तो यहाँ पे हमारा ऐसे हुआ कंप्लीट। कुछ इंपॉर्टेंट कोटेशंस हैं। With his death the uneasy episode of life will end and the peaceful rocks will revolve unchanged until the sun explodes. Next है, extreme hopes are born of extreme misery and in such a world hopes could only be irrational. Next है, there lies before us if we choose continual progress in happiness, knowledge and wisdom, shall we instead choose death because we cannot forget our quarrels? Next है, Its only aim is to promote the mind- mindless repetition of party slogans and to have the ability of shifting sides rapidly so as to be always on the side of received opinions. Next, where force is not appro- prerogative of private individuals or nations, but is exercised only by a neutral authority in accordance with rules laid down in advance. Next है, thank you so much for watching this video. ख़त्म होगी कोटेशंस, लेक्चर भी हो गया ख़त्म। आई होप कि आपको इस एसे की प्रॉपर वे में अंडरस्टैंडिंग हो चुकी होगी। नहीं समझ आया तो वीडियो को दोबारा देखिएगा और अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको रिस्पॉन्स ज़रूर करूँगी। दुआ में खास याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।